आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि यक्षिणी साधना कैसे होती है और यह yakshini kaise siddh hoti hai. यह संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं, जो कि तंत्र शास्त्र में लिखित है। तंत्र शास्त्र में जो लिखित वर्णन है वह भी आपको दिखाएंगे और इस वीडियो में हम आपको धन अर्जित करने का एक अचूक मंत्र भी बताएंगे। yakshini kaise siddh hoti hai यह भगवान शिव खुद रावण को बता रहे हैं, तो चलिए जानते हैं।
हे रावण, अब मैं तुमसे यक्षिणी साधन का कथन करता हूँ, जिसकी सिद्धि कर लेने से साधक के सभी मनोरथ सिद्ध हो जाते हैं। तंत्र साधक को अपनी इच्छा के अनुसार बहन, माता, पुत्री, पत्नी के समान मानकर यक्षिणियों के स्वरूप का ध्यान अत्यंत सावधानी पूर्वक करना चाहिए। कार्य में तनिक सी भी असावधानी हो जाने से सिद्धि की प्राप्ति नहीं होती। यक्षिणी साधन में निरामिष अर्थात मांस तथा पान का भोजन सर्वथा निषेध है, अर्थात वर्जित है। अपने नित्य कर्म में प्रातःकाल स्नान आदि करके मृग चर्म के आसन पर बैठकर फिर किसी को स्पर्श न करें, न ही जप और पूजन के बीच में किसी से बात करें। अपना नित्य कर्म करने के पश्चात निर्जन स्थान पर इसका जप करना चाहिए। तब तक जप करें जब तक मन वांछित फल देने वाली यक्षिणी प्रत्यक्ष न हो। क्रम टूटने पर सिद्धि में बाधा पड़ती है, अतः इसे पूर्ण सावधानी तथा बिना किसी को बताए करें। यह सब सिद्ध कारक प्रयोग है। यह विधि से सभी यक्षिणियों के साधन में प्रयुक्त की जाती है। इसमें मंत्र भी दिए गए, आप चाहें तो इन्हें पढ़ भी सकते हैं। उपयुक्त मंत्र को जितेंद्रिय होकर बेल वृक्ष पर चढ़कर एक मास तक पर्यंत प्रतिदिन एक हजार बार जप करें। मांस तथा मदिरा का प्रतिदिन भोग रखें, क्योंकि भांति भांति का रूप धारण करने वाली यह यक्षिणी न जाने कब आगमन कर जाए। जब यक्षिणी आगमन करे तो उसे देखकर डरना नहीं चाहिए, क्योंकि वह कभी-कभी भयंकर रूप में आ जाती है। उसके आगमन करने पर दृढ़तापूर्वक रहें, डरे नहीं, अपने मन में जप करते रहें। जिस दिन बलि ग्रहण करके वह यक्षिणी वर देने को तैयार हो, उस दिन जिस वर की कामना हो उसे मांग लेना चाहिए। धन लाने को कहे अथवा कान में बात करने को कहे। भोग के लिए उसे नाचने के लिए कहें, प्राणियों को लाने के लिए, स्त्रियों को लाने की बात कहें। राजा को वश में करने के लिए, आयु, विद्या और यश के लिए साधक को तत्क्षण वर मांग लेना चाहिए। प्रसन्न होकर यक्षिणी सब कुछ प्रदान करती है, इसमें संदेह नहीं है। यदि प्रयोग को स्वयं न कर सके तो किसी ब्राह्मण से कराएं। यह यक्षिणी साधन देवताओं द्वारा भी किया जाता है। फिर अपने सहायकों को रखकर ब्राह्मणों को भोजन कराएं और प्रतिदिन तीन कुंवारी कन्याओं को भोजन कराते रहें। धन इत्यादि की सिद्धि होने पर धन को अच्छे कार्यों में व्यय करें, नहीं तो सिद्धि छिन्न हो जाती है। और जिस मंत्र की हम बात कर रहे थे वह मंत्र यह रहा, ओम ऐं ह्रीं श्रीं धनम मम देहि देहि स्वाहा। धन देने वाली यक्षिणी का जप पीपल के वृक्ष पर बैठकर एकाग्रता पूर्वक करना चाहिए। इससे धनदा देवी प्रसन्न होकर धन प्रदान करती है। मित्रों, और अधिक जानकारी के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो के बाद हम और अधिक जानकारी आपके समक्ष लाने का प्रयास करते रहेंगे। धन्यवाद।